तो जैसा कि अभी समर का सीजन चल रहा है जिसमें लोग बड़े ही चाव से एस्क्रीम खाना पसंद करता है खाए भी क्यों ना वैलेना चोकोवार कुलफी और हांडी वाल हस्क्रीम बस यह नाम सुन करके आपके मुझे पानी आ गया और खाए भी क्यों ना इसे खाने के आप्त होता है उससे लबजों में बया नहीं किया जा सकता इनका सिर्फ और सिर्फ मज़ा फर्ष्ट बाइट में ही है उसके बाद तो लगता है घर की मुर्गी दाल बराबर लेकिन इस वीडियो का परफस आपके मुझे पानी लाना नहीं बलकि यह है कि जब आप ऐस्क्र क्या है तो आज की इस वीडियो में यही जानेंगे कि एस्क्रिम खाने के बाद हमें प्यास क्यों लगता चलिए इस वीडियो को बनाने से पहले मैं आपको कहानी सुनाना चाहूंगा कि मैं दो दिन पहले एस्क्रिम खा रहा था तो मुझे प्यास लगने लगी जब प्यास एसक खाते हैं तो उप्यास लगती तो मैंने ज़ैँ के पिछ़ी एगा जाना तो जान के चोब किया इसमें होता हुआ कि आस्क्रीम बनाने में दो छीजों का एहम भूमिगा रहता है जिसं overlap कि की वहले पानी पंऄ सुगर के बनाया जाता हूँ सोडियम निस जब कम होती है तो इसकी संकेत हमारे ब्रेन के एक पार्ट जिसे हम हैपोथेलमस कहते हैं उस पर एक सुचने जाती है कि भाई है शरीर में पानी की कमी हो गई एतर जरा पानी पीजिए तो इसी के कारण हमारा में ब्रेन आउडर देता है कि पानी पीजिए आपका शरीर में ज तो आपके गले में खरास और दात में शमवेदम सील जन जन macht हो जाएगी जिसके कारण आपके गले खराब हो सकते हैं और आपके जन और साफधान रहें सतर्क रहें अधि नम्रों अगले वीडियो में नियू फैक्त नोलीजबल वीडियो के साथ